नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी। यूपी में निकाय चुनाव के ऐलान के बाद सभी पार्टियों ने अपनी कमर कस ली है। साथ ही निर्दलीय प्रत्याशियों ने भी अपने अपने तरीके से क्षेत्रीय जनता को लुभाने के लिए कई वादे भी कर दिए हैं। तो वही बताते चले कि राजधानी लखनऊ की लाल बहादुर शास्त्री प्रथम वार्ड नंबर 15 से समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी अजीत सिंह भी लगातार जनता के बीच पहुंचकर उन्हें पार्टी के हित की बात बताते हुए जन समस्याओं को बेहद ही बेहतर ढंग से दूर करने की बात कह रहे हैं और साथ ही चुनावी मैदान में उतरे हैं।
यूपी में नगर निकाय चुनाव की सरगर्मियां अब बढ़ चुकी हैं। हमारे साथ इस वक्त लखनऊ के लाल बहादुर शास्त्री प्रथम से अजीत सिंह जी हैं, जो कि सपा के प्रत्याशी के रूप में उतरे हैं मैदान में। इनसे ही ज़्यादा बात करेंगे। अजीत सिंह जी, सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका। ये बताइए, किन मुद्दों को लेकर आप राजधानी में उतरे हैं लाल बहादुर शास्त्री प्रथम वार्ड में?
यहाँ पे जो लोगों की समस्याएं हैं उसको पूरे करने के लिए उतरे हुए हैं और हमारे जो जनसंपर्क है, जनसंपर्क में जैसे नाली रोड वगैरह जो जिनके नहीं बने हुए हैं, उन्होंने समस्याएं रखी हैं। थोड़ा एक मुर्दहिया भी यहाँ पे पड़ती है, उसकी बाउंड्री भी बनवानी है, तो उसी के लिए थोड़ा सा जितनी समस्याएं उनको दूर करने के लिए माननीय जी ने हमको समझ लीजिए उतारा है यहाँ पे, और जितनी समस्या होंगी उस सारी समस्याओं को मैं दूर करूँगा।
जी जी, ये बताइए कि समस्या तो देखिए हर वार्ड में होती है, चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, चाहे आप पानी सीवर की बात हो, लेकिन कहीं ना कहीं देखिए विकास की बात होती है तो वो एक पार्षदी चुनाव जीतने के बाद शायद विकास वो थोड़ा सा कम हो जाता है। जो पार्षद एक समय में हर सबके घर जाता है, लेकिन जनता की शिकायत, मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं किसी पर्टिकुलर पार्षद की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन जनता की अधिकतर शिकायतें ये रहती है कि पाँच साल बाद पार्षद आते हैं, ऐसा क्यों होता है?
वो तो जनता की शिकायत है, वो तो शिकायत करेंगे, लेकिन बराबर जनता से जनसंपर्क हमारा है। आप हमारे जैसे यहाँ पे लाल बहादुर शास्त्री में आप टहल के भी किसी से पूछ सकते हैं कि हमारा जनसंपर्क कैसा चल रहा है और हमारी पार्टी ने उनके लिए किया है। यहाँ पे पहले भी जो है सपाई से पार्षद थे, उन्होंने सारी चीज़ें करी है और सपा का यहाँ पे पूरा गढ़ है। आप समझिए लोग हमको नहीं देख रहे हैं, पार्टी को देख के ही समझ लीजिए सारा काम कर रहे हैं। उसके लिए आप इसीलिए हम सारी चीज़ें जो होती हैं सब बताया जाता है कि बैठ के पूछा जाता है कि आप आपको क्या दिक्कत है, क्या नहीं दिक्कत है। तो जो जो समस्याएं हैं वो आ, पहले दूर हो चुकी हैं और जो समस्याएं बची हैं वो भी आगे चल के दूर उनकी करी जाएंगे।
जी जी, एक सवाल और था कि अगर जनता आपके सर पर ताज पहनाती है, आपको विजय लाती है, आप विजय होते हैं, 110 वार्ड में बहुत बड़ी चुनौती है, आ, तो सबसे पहला स्टेप क्या रहेगा आपके लिए?
हमारा सबसे पहला स्टेप रहेगा, हमारे यहाँ पे मुर्दहिया बनी हुई है, उसकी पूरी सबसे सबसे पहले बाउंड्री करानी है उसकी। लोगों ने कहा है पहले भी आप यही करा दीजिएगा, पहला काम यही रहेगा। उसके बाद हमारे यहाँ पे अंबेडकर जी की मूर्ति बनी हुई है, उसका उसका जो है सुंदरीकरण हमको पूरा कराना है। जो वहाँ पे हमारे दलित भाई लोग हैं तो उनकी उनका कहना है यहाँ पे चौराहे पे मूर्ति बनी लवकुश नगर में, तो हमको पहले उसका सुंदरीकरण पहले कराना है।
अजीत जी, आप सपा से हैं, सपा के प्रत्याशी के रूप में उतरे हैं, तो क्या लगता है कि जो दूसरी पार्टी कौन है, ऐसा लग रहा है कि शायद वो आपको पार्टी टक्कर दे पाए?
नहीं, हमको टक्कर देने वाली तो कोई बात ही नहीं है। वो अपना चुनाव लड़ रहे हैं, हम अपना चुनाव लड़ रहे हैं और जनसभा जैसे जिसकी रहती है जिस हिसाब से, उस हिसाब से उसको वोट मिलते हैं। हमने आपको पहले भी कहा कि हमारे पार्टी के पहले भी सभासद रह चुके हैं और उसके बाद अबकिल माननीय जी के कहने पे हम यहाँ पे उतरे हैं और समस्याएं जितनी हैं हम लोग सुन रहे हैं, उनकी समस्याएं समस्याएं सुन रहे हैं, इसलिए जना आधार हम लोग का ज़्यादा है और हम लोग को सपोर्ट आदमी कर रहा है, इसीलिए समझ लीजिए हम लोग घर घर जाते हैं, एक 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 लोगों से मिल रहे हैं, उनकी समस्याएं सुन भी रहे हैं। और नाली और ये तो सारी आप जैसे कह रहे थे जो समस्या तो ये तो सब जगह हैं और वो जीवन भर की समस्या है, वो समझ लीजिए कि समस्या तो रहती ही है। अब पाँच साल जाने वाली बात थी, जैसे कोई न मिले ना मिले वो चीज़ अलग है, लेकिन हमारा यहाँ पर स्थान है, यहीं पे हम रह रहे हैं तो लोग हमारे घर भी आके सारी चीज़ें बता सकते हैं और हम खुद ही सबके बीच में जाके सारी चीज़ें पूछा करते हैं।
आ, किस तरह से कन्विंसिंग कर रहे हैं आप?
कन्वेंसिंग तो आप समझ लीजिए अकेले ही दो तीन चार लोग रहते हैं, हम लोग घर घर जाके बात करते हैं कि आपकी जो समस्या और जो बची हुई है, क्योंकि हमारे पहले भी पार्षद ही रह चुके हैं, सफाई के पार्षद रह चुके हैं, तो सारी समस्या उन्होंने थोड़ी पूरी कर दी, थोड़ी जो बची वो हम पूरी कर देंगे। तो हम लोग चार पांच लोग जाते हैं डोर टू डोर, पहले समस्या पूछते हैं फिर अपना परिचय देते हैं कि उनसे पूछते हैं आपको यहाँ पे क्या समस्या रह गई है, वो पूरा करने के लिए हमको भेजा गया है। हम समझ लीजिए खाली आप समझ लीजिए हमने कहा उनसे बताते हैं कि हम दूत हैं, खाली आपका काम करने यहाँ आए हैं और जितना समाज के लिए काम करेंगे उतना ही हम हमको थोड़ा सा और समाज जोड़ेगा।
कैसा रिस्पांस मिल रहा है जनता से?
रिस्पांस भैया समझ लीजिए कि पूरा जनता का सहयोग मिल रहा है हमको पूरी तरीके से, और जनता का समझ लीजिए हमको तो बुजुर्ग लोग का आशीर्वाद ज़्यादा मिल रहा है। जो बुजुर्ग लोग हमारे वार्ड में हैं, सेक्टर बीस में हैं और लवकुश नगर में हैं, उनका उनका आशीर्वाद हमको पूरा मिल रहा है।
क्या लगता है कि पिछली बार सपा की तकरीबन जहाँ तक मुझे पता है कि 40 से 45 सीटें आई थी नगर निकाय चुनाव में, 110 वार्ड है, क्या लग रहा है इस बार कि 110 वार्ड में से आ, कितने का अमूम आप लग रहा है कि आपको कि इस सीटों पर सपा काबिज होगी?
अब की बार आप देख लीजिएगा कि हमको तो लग रहा है 110 सीटें हैं और 105 सीटें तो समझ लीजिए सपा की आनी ही आनी है, क्योंकि अब के जो है हम लोग का प्रभाव भी है ज़्यादा और दूसरी चीज़ जो है लोग अब के पसंद भी कर रहे हैं, क्योंकि जो और और जगह पे जहाँ पे सब लोग रहते थे, जैसे कुछ चीज़ें काम उन्होंने किया नहीं, ना पाँच साल लोगों से मिले, ना कोई बात करी, ना कोई चीज़ हुआ। अब की बार सारी चीज़ें सपा करने के लिए कह भी रही है और सपा पार्टी के नेतृत्व में सारा काम चल भी रहा है और हमारे जो पदाधिकारी हैं वो भी सब लोग लगे हुए हैं और हमारी जो मेयर साहब हैं वो भी समझ लीजिए पूरी तरह से लोगों के बीच में बैठ रही हैं, उठ रही हैं और सबसे जनसंपर्क कर रही हैं। उनका भी सपोर्ट रहेगा। कल परसों यहाँ पे मीटिंग मैंने उनकी रखी हुई है तो वो यहाँ पे आएंगी भी।
तो उनके ज़रिए भी थोड़ी चीज़ें और जो रह गई हैं चीज़ों चीज़ों को, जैसे जो चीज़ हम नहीं कर पाएंगे वो हमारी मेयर जी कर देंगे। तो इसलिए जनाधिकार हम लोग का बढ़ता जा रहा है, कम नहीं हो रहा।
चलिए, कुल मिला के हमारे चैनल के माध्यम से एक अपील कर दीजिए अपनी क्षेत्रीय जनता से।
अपील यही करना है कि सपा से ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़िए और जो समस्याएं हैं अगर आप कुछ नहीं कह पा रहे तो हम हमारे घर पे, हमारे कार्यालय पे आके कहिए। जो चीज़ें हम नहीं जान पा रहे हैं वो भी हमको बताइए। आप जितना आप हमको बताएंगे उस उतना ही हम काम उससे ज़्यादा करने का सोचेंगे।
कुल मिला के आप निश्चिंत हैं कि आप इस बार मतलब ताज पहन के आएंगे?
निश्चिंत नहीं है भैया, लोगों लोगों को लोगों से खाली रिक्वेस्ट करते हैं कि पहनाएंगे तो वही पहनाएंगे और उन्हीं के लिए हमको काम भी करना है। निश्चिंत तो अपने आप को हम कर ही नहीं सकते क्योंकि हमको सवेरे शाम खाली पब्लिक के बीच में रहना है और जीतने के बाद भी रहना है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे हमारे साथ लाल बहादुर शास्त्री प्रथम से सपा के प्रत्याशी अजीत सिंह जी, जिन्होंने साफ तौर पर बताया कि अगर वो जीत कर आते हैं, अगर उन, जनता उनके सर पर ताज पहनाती है तो जो विकास अब तक कुछ बाकी रह गए थे वो विकास पूरा करेंगे और जनता को पूरी तरह से संतुष्ट करेंगे ताकि वो हर बार जीत कर आए। कैमरामैन नीरज के साथ सागर थापा, prime tv lucknow.
तो नगर संग्राम की खास पेशकश में हमारे सहयोगी ने सपा के प्रत्याशी से बात की है। इस दौरान सपा प्रत्याशी अजीत सिंह ने साफ तौर पर यह दावा किया है कि अगर वो चुनाव जीतते हैं और अगर जनता का समर्थन उन्हें पूरी तरीके से मिलता है तो वो चुनाव जीतने के बाद भी जनता के बीच रहेंगे, जनता के मुद्दों पर काम करेंगे और साथ ही विकास क्या होता है ये वहां की जनता को बताएंगे। हमारे आज के इस खास रिपोर्ट में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए prime TV.